तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil engineering support. दोस्तों, वैसे तो मैं रोज़ आपके लिए एक हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड वीडियोज़ अपने चैनल पे डालता हूँ। आज मैं आपको इस कड़ी में एक घर में बने हुए house entrence Point का design या फिर यूँ कहे कि portico design मैं आपके साथ जो है वो शेयर करने वाला हूँ विथ डायमेंशन, कहाँ पे कितनी मोटाई से कास्टिंग करनी है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में जो है वो मिलने वाली है। इसमें तीन आर्क आप देखेंगे, दो छोटा और एक बड़ा आर्क, ठीक वैसे ही जैसे कि विंडो सनसेट यानी कि खिड़की के छज्जे में दिया गया था। दोस्तों, इसमें जो है वो टेपर कास्टिंग का इस्तेमाल किया गया है और राइट साइड में देखेंगे तो सेम इसी design का एक विंडो सनसेट भी है। मतलब कि एक design को अगर सीख जाएँगे तो आप इसको छज्जा पे भी लगा सकते हैं और घर के entrence Point पे भी इसे लगा सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कास्टिंग की मोटाई कितनी रखी गई है। तो ये जो पार्ट है, जो मेन ऊपर छज्जा वाला पार्ट हम इसे बोल सकते हैं, इसकी मोटाई तीन इंच का रखा गया है। ये जो है वो तीन इंची का कास्टिंग करा गया है। और चलिए मैं आपको कुछ और डिटेल दे देता हूँ। नीचे की तरफ चलिए, कुछ इस तरह से ये जो पार्ट आप देख रहे हैं, ये पार्ट जो देख रहे हैं, ये जो है वो चार इंच का रखा गया है और यहाँ भी चार इंच का गैप है। और ये कैंटिलीवर स्लैब भी इसे बोल सकते हैं, ये लटका हुआ स्लैब है। और इसकी चौड़ाई की अगर बात किया जाए तो लगभग 18 इंच यानी कि डेढ़ फीट का रखा गया है। लंबाई डिपेंड करेगा कि आपका entrence Point कितना चौड़ा है। और यहाँ पे लगभग डेढ़ फीट का ऊंचाई भी रखा गया है टाई बीम से। तो कुछ इस तरह से इसका कास्टिंग किया गया है। कुछ और डिटेल में आपको दे देता हूँ। ये जो पार्ट आप देख रहे हैं, ये जो आप पार्ट देख रहे हैं, ये टाई बीम से स्टार्ट होता है और ऊपर में डेढ़ फीट तक जाता है, फिर डिक्रीज होकर के ये टाई बीम के लेवल पे आ जाता है। तो इसमें बहुत ज़्यादा कुछ कैलकुलेशन आपको नहीं करना है, जितना मैं बता दे रहा हूँ उतना जो है वो मोर देन इनफ है। आप किसी भी मिस्त्री को इतना डिटेल अगर दे देते हैं तो वो आसानी से इसका कॉपी आपके घर पे बना सकता है। अगर आपको पसंद है design तो आप इस वीडियो को डायरेक्ट मिस्त्री को दिखा सकते हैं और इसका design बनवा सकते हैं। दोस्तों, बात कर लेते हैं ये घर पे दिखता कैसा है। तो कुछ इस तरह से इसका साइड व्यू है और ऊपर में देखेंगे तो इसके जस्ट ऊपर आपको कैंटिलीवर स्लैब भी दिख जाएगा। एक आपको कैंटिलीवर बीम भी इसके ऊपर में है, दोनों साइड से एक एक बीम आपको दिख जाएगा। और कुछ इस तरह से इसका जो है वो दूर से नज़ारा दिखता है। और खिड़की और दरवाज़ा दोनों पे सेम design है, बशर्ते इसमें साइज का फर्क है।
नज़दीक से एक आपको व्यू दे देता हूँ। अगर बात कर लेते हैं, ये बीच वाला जो आर्क है उससे और स्लैब में लगभग लगभग जो है वो आठ इंच का दूरी रखा गया है और उसको जो है वो धीरे धीरे घटाते जाना है। मुझे लगता है कि जितना जानकारी मैंने आपको दी है उस हिसाब से आप इसको आसानी से बना पाएंगे या फिर बनवा पाएंगे। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण रहेगा और आप लोगों के काम आएगा। क्योंकि मैं चाहता हूं कि मेरे जो वीडियोज़ हैं वो उन लोगों तक पहुंचे जो एक इंजीनियर को हायर नहीं कर सकते हैं, टेक्निकली जानकारी जिनके पास नहीं है, वो भी इस वीडियो को देख करके आसानी से ये सब design को अपने घर पे बनवा सकते हैं। तो फिर मिलते हैं, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। धन्यवाद।